अब आपके शहर गिरिडीह के जमुआ में खुल गया है साधना टेलीकॉम, जहां आपको मिलेगा विभिन्न ब्रांड के मोबाइल फोन, वो भी उचित दाम में। आपको यहां मिलेगा Vivo, M I, iPhone, Realme, OnePlus, Itel, Nokia, Lava, Pocophone, Infinix और भी अनेकों प्रकार के फोन। यहाँ आपको बजाज फाइनेंस और पाइन लैब्स टीवीएस क्रेडिट की सुविधा भी मिलेगी। हमारे यहाँ मोबाइल रिपेयरिंग भी की जाती है। तो आज ही आएं और अपने पसंदीदा मोबाइल ले जाएं, वो भी उचित मूल्य पर। हमारा पता है चितरडी रोड, जमुआ, गिरिडीह, झारखंड। हमसे संपर्क करें nine one nine nine one eight three two zero four और nine five seven two seven eight one six nine nine पर।
निर्दलीय प्रत्याशी बैजनाथ महतो उर्फ छोटू दा ने खजुड़ी dumri स्थित कार्यालय में मंगलवार को प्रेस कांफ्रेंस कर अपने संकल्प पत्र जारी किए। पत्र में कहा गया है कि dumri विधानसभा क्षेत्र में सभी गांव में साल भर खेती सुनिश्चित करना तथा व्यावसायिक खेती पर विशेष जोर देना, जानवरों का टेकाया छिकाया हेतु प्रत्येक पांच पंचायत गुरु गौशाला का स्थापना कर बेहतर ढंग से संचालित करना, गार्नेट दफनाने के लिए व्यवस्थित व्यवस्था करना, कीमती फल फूलों तथा लाह के खेती को बढ़ावा देना और स्वराज से 50 गांवों को बाजार के रूप में कुटीर उद्योग व्यावसायिक हब बनाना, खेल एकेडमी की स्थापना करना जिसमें फुटबॉल, वॉलीबॉल, क्रिकेट, तीरंदाजी, साइकिलिंग आदि खेलों में खिलाड़ियों के लिए कोच और कोचिंग की सियासी व्यवस्था कर खिलाड़ियों को दक्ष बनाना, नौकरी हेतु प्रतियोगिता परीक्षा में बेहतर रिजल्ट लाने हेतु उच्च स्तरीय गुणवत्ता कोचिंग सेंटर तथा स्थापना कर सांस्कृतिक धरोहर को बढ़ाने हेतु एकेडमी की संस्थापना कर झूमर, नटुआ, संथाल गीत, नाच गान तथा आदि को बढ़ावा देने के लिए आधुनिक स्टार का संचारित केंद्र बनाना, महिला समूह दीदी ने के लिए सभी क्लस्टरों के आधुनिक स्तर पर नुनी दादी सामूहिक भवन का निर्माण कराना, प्रति जीप क्षेत्र के एम्बुलेंस सेवा की व्यवस्था करना, dumri नवाडी में नूनी बाबू छात्रावास निर्माण करवाना, भाषा, सांस्कृतिक, कृषि, खतियान, औद्योगिक, शिक्षा, नियोजन, रोजगार नीति पर कारगर कदम उठाने की बात शामिल है। मतदाताओं से उन्होंने अपने चुनाव चिन्ह चूड़ी पर वोट देने की अपील की है। प्रेस कांफ्रेंस में फलजीत महतो, रेखा देवी, बसंती देवी, रीना देवी, रेखा देवी, इस्माइल अंसारी, गुलाम सबीर, आजाद अंसारी, दीपक सिंह, टीके महतो, नूनू चंद कुमार, लफित अंसारी, देवरतन पांडे, राजेश सिंह, विजय ठाकुर, विजय महतो, झबुर महतो, बजरंगी महतो, तुलसी महतो, हरखलाल महतो, सुनील महतो आदि उपस्थित थे।
सभी को जोहार प्रणाम। जैसा कि झारखंड विधानसभा चुनाव, आम चुनाव हो रहा है और तैंतीस से dumri विधानसभा से हम भी एक स्वतंत्र प्रत्याशी के रूप में हैं, क्योंकि राष्ट्रीय पार्टी क्षेत्रीय पार्टी का अपना अपना घोषणा पत्र होता है, लेकिन वो राज्य लेवल पर, देश लेवल पर घोषणाएं होते आ रही है। लेकिन जो यहाँ के मूलभूत सुविधा है, यहाँ का गांव, यहाँ के क्षेत्र के हिसाब से किसी का भी घोषणा पत्र नहीं होता है और जो भी घोषणाएं होती है उस घोषणा में लोग खरा नहीं उतर पाते हैं और फिर पाँच साल के बाद एक दूसरे के ऊपर दोषारोपण करके एक दूसरे पार्टी अपना पल्ला झाड़ते हैं। आज हम अपना संकल्प पत्र जारी कर रहे हैं, dumri विधानसभा का चुनाव लड़ रहे हैं, हमारा चुनाव चिन्ह चूड़ियाँ छाप है। तो हमारा इरादा है, हमारा संकल्प पत्र है कि हर खेत को पानी, हर हाथ को काम। जैसा कि तैंतीस dumri विधानसभा क्षेत्र के सभी गांवों में सालों भर खेती सुनिश्चित करना, सभी खेत बारी टाड़ तक निरंतर पानी पहुंचाना तथा व्यावसायिक खेती पर जोर। अगर ये होगा तो हर हाथ को काम मिल जाएगा, हर खेत को पानी मिल जाएगा और स्वरोजगार से लोग जुड़ जाएंगे। सालों भर जानवरों का टेकाई छेकाई करवाने हेतु प्रत्येक पांच पंचायत में एक गरु गुहाल माने गौशाला का स्थापना कर बेहतर ढंग से संचालित करना। जो सालों भर जानवर का टेकाई छेकाई नहीं होने के चलते यहाँ पर खेती नहीं हो पाता है, तो हम प्रत्येक पांच पंचायत में एक गौशाला का स्थापना करेंगे, जिसके चलते किसान वहाँ अपने जानवर को रखेंगे। अगला है कि प्रत्येक पंचायत में मोरी जो मर जाता है जानवर, तो पहले उठाने का व्यवस्था था, लेकिन अभी मरा हुआ जानवर को उठाया नहीं जाता है और किसान वहाँ फिर उहापोह की स्थिति में रह जाते हैं। अभी बैलगाड़ी भी नहीं है, गाड़ी घोड़ा का व्यवस्था भी नहीं है, जिसके चलते जानवर को गाड़ने में, दफनाने में उसको काफ़ी किसान लोगों को कठिनाई होता है, या जो भी गौपालक लोग हैं उसको कठिनाई होता है। तो हमारे विधायक बनने से एक व्यवस्था होगा कि हर पंचायत में जिनका भी जानवर मर जाए तो वो एक कॉल करेंगे तो गाड़ी उनके पहुंच जाएगा और पहुंचने के बाद फिर हम उस जानवर को दफनाने का भी पूरा पूरी व्यवस्था सुनिश्चित करेंगे। सालों भर जंगल बचाना, जंगली औषधि एवं कीमती फल फूलों तथा लाह की खेती को बढ़ावा देना और स्वरोजगार से जोड़ना, क्योंकि हमारे क्षेत्र में पलाश और कोर और कुसुम का गाछ बहुत ज़्यादा है। अगर उसमें हम लाह का खेती करेंगे तो हमारे लोग स्वरोजगार से जुड़ेंगे, किसी भी सरकारी अनुदान के लिए भीख मांगने का जरूरत वहाँ पे नहीं होगा। वहीं पे dumri, जामतारा, इसरी, निमियाघाट, नगरी, गलागी, रांगामाटी, धवाटान, परसाबेड़ा, ससारखो, खुदीसार, ढिबरा, चैनपुर, तेलखारा, धवाटान, कुलगो, चीनो, गुजाडी, पुरदाग, भड़खर, तेलो, तरंगा, पेंक, हरलाडी, गोनियाटो, नारायणपुर, उर्दांगो, मुंगो, बिरनी, लारबेड़ा, नावाडी, बंदियो, पोखरिया को बाजार के रूप में कुटीर उद्योग का व्यवसायिक हब बनाएंगे।
ये हम छोटा छोटा केंद्र अगर बनाएँगे, उसको व्यवसायिक हब अगर इस जगह को बनाएँगे, कुछ गाँवों को क्लस्टर बना करके, और जिस गाँव में जो चीज़ का उत्पादन होगा वहीं पे उसका माने गाँव में ही उत्पादन, गाँव में ही मैन्युफैक्चरिंग, गाँव में ही पैकेजिंग और गाँव से ही तय होगा। क्योंकि सुधा दूध जब रांची से हमारे यहाँ dumri में बिक सकता है तो dumri का भी मड़ुआ हम पीस करके यहाँ भी सरसों चिप करके हम बाहर के बाजारों में बेच सकते हैं। इस तरह से हम स्वरोजगार की ओर आगे बढ़ जाएँगे। खेल एकेडमी का स्थापना कर फुटबॉल, वॉलीबॉल, क्रिकेट, तीरंदाजी, साइकिलिंग आदि खेलों में खिलाड़ियों के लिए कोच एवं कोचिंग की अस्थायी व्यवस्था कर खिलाड़ियों को दक्ष बनाना। क्योंकि देखा जाता है कि पूरे इलाका में मैच होता है, चाहे क्रिकेट का, फुटबॉल का, और एक सीजन में होता है और फिर हमारे खिलाड़ी लोग गायब हो जाते हैं। हम चाहते हैं कि यहाँ के खिलाड़ियों को कोचिंग का बढ़िया व्यवस्था देंगे ताकि वो बेहतर ढंग से खिलाड़ी बन पाए और मोहन बागान में, कलकत्ता और दिल्ली में यहाँ के खिलाड़ी खेल पाए। इसको हमको दक्ष बनाना है। नौकरी लगने के लिए जो प्रतियोगिता परीक्षा होता है उसमें बेहतर रिजल्ट लाने के लिए उच्च स्तरीय गुणवत्तापूर्ण कोचिंग सेंटर का स्थापना हम पूरे विधानसभा क्षेत्र में dumri और नावाडीह में या फिर जहाँ पे हब बनेगा उस जगह पर हम व्यवस्था करेंगे ताकि यहाँ के बच्चा गुणवत्तापूर्ण कोचिंग पा करके CEO, BDO, doctor, master, engineer वो बन सके, हर एक सरकारी जॉब में वो जा सके। सांस्कृतिक धरोहर को बचाने के लिए अकादमी का स्थापना होगा, जिसमें झूमर, नटुआ, संथाली गीत, नाच, बजना आदि को बढ़ावा देने के लिए आधुनिक स्तर का केंद्र संचालित करेंगे। क्योंकि धीरे धीरे सांस्कृतिक कार्यक्रमों का अभाव होते देखा जा रहा है, तो मांदर बजाने, नाचने, गाने, चाहे संथाली गीत हो, नाच हो, बजना हो, उसके लिए हम केंद्र स्थापित करेंगे। और बेहतर जो शिक्षक हैं उसका, उसको बुला करके हम यहाँ पे ट्रेनिंग और कोचिंग का व्यवस्था कराएँगे। प्रति 100 चूल्हा में 30 ढेंकी घर का फैक्ट्री, कुटीर उद्योग का स्थापना कर हजारों लोगों को रोजगार से जोड़ेंगे। क्योंकि हमारे यहाँ हल्दी होता है तो सत्तर अस्सी रुपये किलो बेचा जाता है, उसी को ढेकी में कूट करके हम अगर पैकेजिंग कर देंगे तो अढ़ाई तीन सौ रुपये बिक जाता है। तो बीच का जो मार्जिन होता है वो गाँव के लोग अपना कमाएँगे, अपना संसाधन, अपना हाथ खुद को मजबूत करेंगे। महिला समूह दीदी के लिए सभी क्लस्टर में आधुनिक स्तर का नूनी दीदी सामुदायिक भवन का निर्माण होगा। क्योंकि महिला दीदी लोगों के लिए कहीं भी भवन नहीं है, सरकारी भवन में छोटे छोटे भवनों में उसका संचालन होता है। जितना यहाँ भी क्लस्टर है हमारे विधानसभा क्षेत्र में, सभी को आधुनिक स्तर का हम नूनी दीदी सामुदायिक भवन का निर्माण करेंगे ताकि अपना महिला ग्रुप उसमें सारा अपना कार्यकाल कार्यक्रम सही ढंग से वो कर सकेंगे। प्रत्येक जिला परिषद क्षेत्र में, हमारे यहाँ आठ जिला परिषद क्षेत्र है पूरे विधानसभा में, हर विधानसभा ऐसी जिला परिषद के क्षेत्र में एक एम्बुलेंस का सेवा देंगे ताकि यहाँ के गरीब गुरबा जो अस्पताल जाने में असमर्थ हो जाते हैं भाड़े के रूप में, तो वो एम्बुलेंस का सेवा वो लाभ उठाएँगे। dumri Nawadih में नूनी बाबू छात्रावास का निर्माण होगा। चूँकि देहाती क्षेत्र के लोग आज भी हमारे यहाँ dumri इसरी में देखा जाता है कि नवाडी के लोग या नागाबाद ससारको के लोग, बच्चा बच्ची लोग वहाँ पे है, गरीब घर के लोगों का, चाहे आदिवासी बच्चा बच्ची हो, चाहे पिछड़ा वर्ग के हो, हरिजन घर के लोग हो, उन लोग मैंने आकर के यहाँ पे भाड़ा लगा के पढ़ रहे हैं। हम चाहते हैं कि यहाँ पर अगर छात्रावास हो जाए यहाँ पे या नवाडी में, तो बाहर के लड़का यहाँ भी अपने ही विधानसभा क्षेत्र के सुदूरवर्ती क्षेत्र के लोग यहाँ रह करके वो पढ़ाई पढ़ सकते हैं, कर सकते हैं। बाकी यहाँ भाषा, संस्कृति, खतियान, कृषि, औद्योगिक शिक्षा, नियोजन, रोजगार का कारगर कदम उठाया जाएगा। क्योंकि 2003 में ही, 2001, 2, 3 में ही हम लोग डोमिसाइल का मुद्दा उठाए थे, जिसमें बहुत व्यापक बंदी हुआ था और उसमें बाबूलाल जी का सरकार भी गिर गया था। तो हम लोग जैसा आदमी अगर विधानसभा जीत के आते हैं तो पूरे विधानसभा पटल में अलग ढंग का एक संघर्ष आंदोलन करके स्थानीय नीति, नियोजन नीति और खतियान नीति जिला रोस्टर के आधार पर भरपूर बनाने का प्रयास करेंगे। वो संघर्ष का रास्ता होगा। इसीलिए हम हर लोगों से अपील करेंगे कि अभी सरकार जो है, सरकार वोट के लोभ में मैया और गोगो दीदी योजना के बदले प्रशिक्षण देकर स्वरोजगार शुरू कर हस्त हस्तकला को प्रोत्साहन देते हुए लघु उद्योगों का बढ़ावा देते तो प्रतिदिन न्यूनतम मजदूरी के आधार पर ही कम से कम नौ से बारह हजार रुपये प्रति माह हर महिला पुरुष कमा लेते और झारखंड की जनता स्वावलंब होते। परंतु दुर्भाग्य अपने ही राज्य में अपने ही सरकार से झारखंडी सरकारी भीख पर आश्रित हो रहे हैं, जो अशुभ संकेत है। क्योंकि राष्ट्रीय पार्टी, क्षेत्रीय पार्टी के लोग मैया योजना और गोगो दीदी योजना में लोग उलझा दिए हैं, लेकिन स्वरोजगार का कोई बात नहीं करते हैं। ये सारा काम हम लोग चूंकि राजनीति क्षेत्र में आज तीस, तीन दशक से हैं, क्योंकि अस्पताल सुधारने के लिए भी हम लोग एक डॉक्टर जहाँ था वहाँ जानवर घुसा करके सात डॉक्टर का व्यवस्था कर दिए, बहुत सारा आंदोलन किए, बहुत घूसखोरी था, डॉक्टर लोग को बंधक बना करके भी ठीक किए। dumri का अनुमंडल, dumri में रजिस्ट्री ऑफिस या का निर्माण के लिए भी हम लोग निर्जला उपवास तीन तीन दिन का तीन तीन टाइम में किए हैं। ब्लॉक में भी बहुत सारा नरेगा का काम नहीं होता था, भ्रष्टाचार था, तो वहाँ भी पचासी जोड़ा हार बैल ले जा करके हम लोग जोते हैं। फिर बहुत तो सारे कर्मचारियों को कान पकड़ के उठ बैठ करा है, जो अंकुश लगा है। लेकिन समय समय पर ऐसे ऐसे झारखंड मुक्ति मोर्चा का बीस साल के प्रतिनिधित्व में लोग यहाँ पर और जिस चीज को अंकुश लगाना चाहिए उसमें और घूसखोरी में बढ़ावा हो गया, लूट में बढ़ावा हो गया। क्योंकि यहाँ ठेकेदारी में लूट है, ब्लॉक में लूट है, उनके कार्यकर्ताओं के द्वारा तांडव मचाया जा रहा है, जिसके चलते हमारे यहाँ बहुत सारा विकास नहीं हो पा रहा है। क्योंकि dumri में देखा जा रहा है कि dumri के धरती में स्थानीय लोग 50 साल से प्रतिनिधित्व नहीं कर पाए हैं। आज भी बहुत सारे लोग आए हैं, बोल रहे हैं कि बीस साल का हम स्थिति और गति को तोड़ देंगे। तो हम कहना चाहते हैं कि यहाँ 50 साल का स्थिति है जो dumri के लोग विधायक नहीं बन पाए हैं। अगर उस कड़ी को तोड़े, हम हाईकक मतदाताओं से अपील करेंगे कि अपने, क्योंकि नेता का हाथ तो मजबूत है, लोग कहते हैं कि केला छाप में वोट दीजिए, सुदेश जी के हाथों को मजबूत करिए, चंद्रप्रकाश चौधरी के हाथों को मजबूत करिए, तीर धनुष में वोट दीजिए और हेमंत सोरेन का हाथ को मजबूत करिए। और ये तरह तरह का, चूंकि जिसके हाथ को मजबूत करने का बात करते हैं वो लोग जहाज में चलते हैं। हम एक एक मतदाता से आग्रह करेंगे, विनती करेंगे कि अपना हाथ को आप मजबूत करिए, क्योंकि आपके हाथ से वोट जाएगा। और जब तक आपका हाथ मजबूत नहीं होगा, आपका खेत मजबूत नहीं होगा, आपके हाथ से कुदाल अगर नहीं चल पाएगा, तब तक आप दक्ष नहीं बन पाएंगे। क्योंकि रसून भी अभी बीस हजार तीस हजार रुपये क्विंटल है, लहार भी पंद्रह हजार रुपये क्विंटल है, अभी तो गोंदली का रेट तो भाई चार पाँच लाख रुपए क्विंटल है। क्योंकि अभी एक मार्केटिंग का जगह बहुत बढ़िया है और हम पानी के अभाव में और नेता और प्रतिनिधि का अकर्मण्यता स्थिति के चलते हमारे लोग अपने ही खेत से अपना उत्पादन नहीं कर पा रहे हैं, जिसके चलते हमारे लोग पैसा वाला नहीं बन रहे हैं। हमारा इरादा है कि हर एक घर, हर एक चूल्हा पैसा वाला बने। जब उनके पास पैसा होगा, उनका हाथ मजबूत होगा, तो स्वतः ढंग से वो अपने बच्चा को पढ़ा लेंगे, अपने ठीक ढंग से जी लेंगे, खा लेंगे। तो आने वाला समय में बीस तारीख को हम आग्रह करेंगे कि आज हमारा ये आपका संकल्प पत्र, जिसको घोषणा पत्र भी कहते हैं, ये हमारा संकल्प पत्र है। इन्हीं के माध्यम से विधायक बनने के बाद इसी क्षेत्र पर काम किया जाएगा। लोग तो पांच साल के लिए चुनते हैं, दो अढ़ाई साल तीन साल करने वाला के लिए काफी है। आप आशा उम्मीद के साथ प्रत्येक मतदाताओं से मेरा अपील होगा, हाथ जोड़ के विनती होगा कि आप जहां हैं उसी जगह पर रहें, ज्यादा उछल कूद करने का जरूरत नहीं है। आप जान रहे हैं सोशल मीडिया का समय है, सोशल मीडिया का स्थान है, तो समय समय पर सारे चीजों को आपके बीच में दे दिया जाएगा। आप अपने ढंग से अपने लोगों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने संबंधियों को कहिए कि चूड़ी छाप में वोट दे करके छोटू बैजनाथ को जिताएं, ताकि जो हमारा मैनिफेस्टो है, हमारा जो संकल्प पत्र है, हमारा जो घोषणा पत्र है, इस पर हम खतरा खरा उतर सके। सिर्फ आपका एक वोट ये dumri का नहीं, पूरे झारखंड का फिजा बदलने के लिए एक बैजनाथ महतो काफी है, क्योंकि मेरा संघर्ष आंदोलन का रहा है, हर एक चीज का सबूत दिए हैं, ये संघर्ष का सबूत दिए हैं और कोई भी संघर्ष में कोई दागी नहीं लगने दिए हैं। जो लोग सोच नहीं सकते हैं वो हम करके पार हो गए हैं। आइए बड़ा सा उम्मीद जगाते हैं इन्हीं विचारों, इन्हीं संकल्प पत्रों के और ये वादा के साथ सबको फिर से जोहार, प्रणाम। आप लोग कुछ लेना है तो ले लीजिए।